देखो बच्चों, अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। ये कह रहे हैं the price of a TV is thirteen thousand, ठीक। तो हम पहले लिख देते हैं कि जो marked price of TV is equal to rupees thirteen thousand, ठीक है, ये टीवी का मार्क्ड प्राइस है। अब क्या है बच्चों, जैसे तुम किसी रेस्टोरेंट में अगर खाने जाते हो कुछ, तो क्या होता है, तुम्हारा फोर हंड्रेड का तुमने खाना खाया, फिर क्या होता है, लेकिन तुम्हारा बिल चार सौ रुपये नहीं आएगा, उसमें ये क्या करते हैं, जीएसटी लगा देते हैं, तुम्हारे और टैक्स लगा देते हैं, है कि नहीं, तो तुम्हारा ये खाना लगभग सिक्स हंड्रेड के अराउंड बैठेगा, ठीक है, क्लियर है। तो क्या होता है, ऐसे यहाँ पे जो तुमने टीवी लिया उस लड़के ने, विनोद ने, उसका मार्क्ड प्राइस तो तेरह हज़ार था, ठीक, लेकिन उसको जो टैक्स लगा यहाँ पर, सेल टैक्स कितना है यहाँ पर, sale tax is equal to twelve percent, ठीक है। तो देखो मैं क्या करूँगी, पहले सबसे पहले सेल टैक्स, देखो ये परसेंटेज में है ना, तो हम सेल टैक्स इन रुपीज़ निकाल लेंगे। वो कैसे निकालते हैं, twelve upon hundred of marked price, ठीक है, जो सेल टैक्स है upon hundred into the marked price, ठीक है, ज़ीरो से ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, तो ये तुम्हारा आ जाएगा rupees one five six zero, पंद्रह सौ साठ रुपये। ये क्या है तुम्हारा सेल टैक्स है। देखो हमको पता है अब जो कॉस्ट प्राइस होगी that will be the mark price plus the tax, ठीक है। तो हम लिख देंगे total amount payable is equal to the marked price plus the tax, ठीक है। यहाँ पे मार्क प्राइस कितना है, तेरह हज़ार प्लस टैक्स कितना है, फिफ्टीन हंड्रेड एंड सिक्सटी, ठीक है। दोनों को ऐड करो, zero six five four one, ठीक है, fourteen thousand five hundred and sixty will be your marked price, ठीक है बच्चों, आ रहा है समझ में आराम से, है ना। चलो अब चलो इसके क्वेश्चन नंबर थ्री पर।